ऑलराइट गाइस, तो हमने अपने पिछले वीडियोस में काफ़ी इनहेरिटेंस, क्लासेस, ऑब्जेक्ट्स और इन सारी चीज़ों को देखा। आज के इस वीडियो में हम लोग वापस से पॉइंटर्स को रिविजिट करेंगे और पॉइंटर्स को रिविजिट करने के बाद हम लोग देखेंगे कि उनको क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि अपनी एक नई फ़ाइल यहाँ पर बना लूँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ ट्यूट पचास डॉट CPP. और उससे भी पहले मैं चाहता हूँ आप लोगों को कि अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि यहाँ पर शुरू से मैंने आप लोगों को C प्लस प्लस सिखा रखी है। और अगर आप लोग शुरू से C प्लस प्लस सीखना चाहते हैं तो आप लोगों को यही प्लेलिस्ट फॉलो करनी है। मैंने यहाँ पर पूरे के पूरे जो वीडियोस हैं वन टू थ्री फोर करके नंबर करके इस प्लेलिस्ट के अंदर डाल रखे हैं। अब मैं यहाँ पर आऊँगा, जल्दी से बॉयलर प्लेट डाल लूँगा बिना टाइम वेस्ट किए, जो कि मैंने इसी प्लेलिस्ट में आप लोगों को बनाना सिखाई है किस तरह बनाते हैं इस कोड को डालने के लिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि पॉइंटर्स को एक बार और रिविजिट करेंगे और समझेंगे। तो पॉइंटर्स का सबसे पहले तो बेसिक एग्जाम्पल एक ले लेते हैं, क्योंकि यार काफ़ी टाइम हो गया हम लोगों ने पॉइंटर को किया था कौन से वीडियो में, I think around first twenty videos के अंदर अंदर हमने पॉइंटर्स किया था। तो यहाँ पर देखो ट्वेल्थ वीडियो में हमने पॉइंटर किया था, तो काफ़ी टाइम हो गया हम लोगों को पॉइंटर किए हुए। तो अब यहाँ पर एक बेसिक सा एग्जाम्पल देख लेते हैं पॉइंटर का। तो सबसे पहले पॉइंटर होता क्या है? पॉइंटर एक वेरिएबल होता है, जैसे इंट होता है एक डेटा टाइप है, और फ्लोट है हमारा फ्लोट टाइप होता है। उसी तरह पॉइंटर जो होता है उसके अंदर इन डेटा टाइप्स के एड्रेस को स्टोर किया जाता है। तो मैं अगर यहाँ पर कह दूँ int a is equal to चार, तो मैं कह सकता हूँ int star P T R is equal to ampersand a. और आप लोगों को पता है कि एम्परसेंड का मतलब होता है एड्रेस ऑफ ए। अगर a is equal to Harry है तो address is equal to address of Harry हो जाएगा, यानी कि जहाँ पर भी वो रहता है वो हो जाएगा, ठीक है। तो इंट स्टार क्या कर रहा है, एड्रेस स्टोर करने के लिए एक डेटा टाइप है, ठीक है। अब यहाँ पर आप ऐसे समझ सकते हो इसको, और ये चीज़ आसान आप लोगों के लिए हो जाएगी और ज़्यादा अगर आप लोग इसको इस तरह से देखो कि जो पीटीआर है उसके अंदर एक वैल्यू है, कुछ ज़्यादा नहीं है, सिर्फ वैल्यू है। लोग पॉइंटर को पता नहीं क्या समझते हैं कि एक नई चीज़ आ गई है, लेकिन जिस तरह ए के अंदर चार है, पीटीआर के अंदर ए का एड्रेस है मेमोरी में। अब मेमोरी में एड्रेस जो होता है वो आपका जो भी है वो स्टोर हो जाएगा पीटीआर के अंदर। अब अगर आपने कंटीगुअस ब्लॉक्स मेमोरी में एलोकेट करके रखे हुए हैं तो आप पॉइंटर अर्थमेटिक भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन उससे पहले एक बेसिक सा एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे C out the value of the value of ए इज़, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा डी रेफरेंस पी टी आर। और ये जो स्टार होता है जब उसको इस तरह लिखा जाता है इसका मतलब होता है मैं डी रेफरेंस कर रहा हूँ पी टी आर को, यानी कि मैं एड्रेस से वैल्यू निकाल रहा हूँ। अगर मैंने, अगर मान लो कोई, अ, राहुल नाम का बंदा है जो कि शक्ति नगर में रहता है, ठीक है, तो अगर ये शक्ति नगर है तो स्टार शक्ति नगर होगा राहुल, क्योंकि शक्ति नगर में राहुल रहता है। तो उसी तरह ये एड्रेस मैंने डाला हुआ है, अगर मैं स्टार एड्रेस करूँगा तो इसकी वैल्यू आ जाएगी यानी कि चार। तो आप देखो यहाँ पर द वैल्यू ऑफ एज मुझे चार देखने को मिलेगा। मैं इसको रन करता हूँ और आप लोग देखो द वैल्यू ऑफ एज चार मुझे यहाँ पर देखने को मिल गया है। तो मैंने यहाँ पर कुछ नहीं किया, इसको डी रेफरेंस किया और यहाँ पर मैंने क्या किया, ए के एड्रेस को प्राप्त किया और उसको पीटीआर के अंदर डाल दिया। मैंने पीटीआर जो कंटेनर था, जो कि एड्रेस स्टोर करने का कंटेनर था, उसके अंदर मैंने ए का एड्रेस डाल दिया, क्योंकि वो एड्रेस स्टोर करने का ही कंटेनर था। उस कंटेनर के अंदर मैंने एड्रेस डाल दिया। जिस तरह आप लोग चावल के कंटेनर में चावल डाल देते हो, चीनी के कंटेनर में चीनी डालते हो, मैंने क्या किया, मैंने ये जो एड्रेस स्टोर करने वाला कंटेनर था उसमें एड्रेस डाल दिया। किसका, ए का एड्रेस डाल दिया। तो अब पॉइंटर में आप लोगों को परेशानी नहीं होगी। अब मैं डिस्कशन को ना थोड़ा सा आगे लेके जाऊंगा और यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा कि new कीवर्ड क्या होता है। अब new कीवर्ड कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। अब मैं अगर यहाँ पर int star p is equal to new int four लिख दूँ, तो यहाँ पर मैंने किया क्या, मैंने डायनामिकली एक इंटीजर बनाया और मैंने कहा कि उस इंटीजर की वैल्यू चार है, या फिर चालीस कर देता हूँ क्योंकि चार मैंने ऊपर भी ली थी। और मैं सिमिलरली कुछ इस तरह से करके मैं यहाँ पर अगर स्टार पी करूँ और मैं कहूँ कि, uh, the value at p is, at address p is, और यहाँ पर ये मुझे चालीस रिटर्न कर देगा। तो देखो the value at address p is चालीस। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, मैंने सिंपली अपना एक ये बना लिया इंटीजर और मैंने कहा उसके अंदर वैल्यू क्या होनी चाहिए, उसके अंदर वैल्यू चालीस होनी चाहिए, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग समझ गए किस तरह से आप लोग डायनामिकली इनिशियलाइज कर सकते हो। अब ज़रूरी नहीं है कि ये इंट ही हो, मैं इसको फ्लोट भी बना सकता था। क्या बना सकता था, मैं इसको फ्लोट भी बना सकता था और इसको चालीस पॉइंट सेवन एट करता अगर, तो मुझे यहाँ पर दिखाई देता the value at address P is forty point seven eight. तो यहाँ पर इंट फ्लोट कैर कुछ भी आप लोग कर सकते हो। अब यहाँ पर हम क्लास का ऑब्जेक्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन उसको बात के लिए रखते हैं। अभी धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं, वरना जो है बहुत तेज़ भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए, धीरे-धीरे बढ़ना चाहिए, ठीक है। सो मैं समझ गया कि आप लोग समझ चुके हैं कि यहाँ पर आप इंट फ्लोट कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब मान लो कि हम एलोकेट करना चाहते हैं एक ब्लॉक ऑफ मेमोरी, मान लो चार इंटीजर्स को स्टोर करने के लिए या फिर पाँच इंटीजर्स को स्टोर करने के लिए। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा कुछ इस तरह से, मैं लिखूँगा int star A R R is equal to, और मैं यहाँ पर लिखूँगा new इंट, मान लो मैंने थ्री लिखा। तो आप लोग यहाँ पर सिंटेक्स में डिफरेंस देखो, यहाँ पर मैंने स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ किए, यहाँ पर मैंने पैरेंथेसिस यूज़ किए हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, एक इंटीजर एरे बना लिया। अब मैं यहाँ पर आराम से कुछ ऐसे लिख सकता हूँ, array zero is equal to मान लो दस, और उसके बाद यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से वन टू थ्री को, थ्री तो नहीं होगा, ज़ीरो वन टू तक जाएगा क्योंकि तीन एलिमेंट्स की जगह मैंने बनाई है, एक दो तीन पूरे हो गए मेरे। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, दस बीस और तीस कर देता हूँ। सिमिलरली मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा the value at the value at A R R, the value of A R R zero is, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देता हूँ ए आर आर ज़ीरो, और सिमिलरली हम यहाँ पर वन टू थ्री भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग डायनामिकली क्या कर सकते हो, एरेज को बना सकते हो। तो देखो ज़ीरो वन और टू, और यहाँ पर देखो दस बीस तीस प्रिंट हो गया। तो इस तरह से आप कंटीगुअस ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी जो है वो एलोकेट करवा कर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये है हमारा डायनामिकली new कीवर्ड से मेमोरी को एलोकेट करना। एक ब्लॉक ऑफ मेमोरी आपने एलोकेट कर दी ऑफ साइज इंट। अब ये फ्लोट भी हो सकता था, ये कुछ भी हो सकता था, ठीक है। अभी हमने यहाँ पर जो है इंट का इस्तेमाल किया है। अब क्या होगा कि अगर मेमोरी अवेलेबल नहीं है रन टाइम पे तो आपको डेफिनेटली एरर थ्रो किया जाएगा, लेकिन वो सब चीज़ें हम अभी छोड़ के डिलीट कीवर्ड के बारे में, इनफैक्ट डिलीट ऑपरेटर जो है हमारा, उसके बारे में हम लोग देखते हैं कि ये जो डिलीट ऑपरेटर है वो क्या करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाता हूँ, मैं लिखता हूँ, और यहाँ पर new, इसको मैं ऑपरेटर बोलता हूँ क्योंकि एक ऑपरेटर है जो कि ऑपरेट कर रहा है। वैसे new और डिलीट ऑपरेटर और कीवर्ड दोनों हैं, तो मैं यहाँ पर लेकिन इसको ऑपरेटर इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं इसको एज एन ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अभी क्या करूँगा, मैंने अगर यहाँ पर लिख दिया डिलीट ए आर आर, मान लो यहाँ पर मैंने लिख दिया डिलीट, इसको इस तरह से करके मैंने यहाँ पर लिख दिया डिलीट ए आर आर, और अब मैंने रन किया तो देखो यहाँ पर ये जो वैल्यूज़ थी इनकी वैल्यूज़ जो है वो डगमगा गई। तो कोई गारंटी नहीं है कि आपको A R R zero, A R R one, A R R two में जो वैल्यूज़ हैं वो मिलेंगी, क्योंकि मैंने डिलीट कर दिया वो जो कंटिन्यूअस ब्लॉक ऑफ मेमोरी था वो मैंने कह दिया कि भाई इसको कर दो फ्री, ये मुझे नहीं चाहिए, तो मैंने ए आर आर को जो है वो डिलीट कर दिया, ठीक है। तो ए आर आर क्या होगा, यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पर जब आपको पूरी की पूरी कंटिन्यूअस ब्लॉक ऑफ मेमोरी को डिलीट करना पड़ता है तो उसका सिंटेक्स कुछ इस तरह से होता है। आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखना चाहिए डिलीट, और उसके बाद ये स्क्वायर ब्रैकेट, और उसके बाद आप लोगों को लिखना चाहिए जो भी एरे है आपका वो, ठीक है। तो ये डायनामिकली एलोकेटेड एरे को फ्री कर देता है, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से अगर लिखोगे तो जितना भी आपका एरे है वो फ्री हो जाएगा। अब ये जो एरे है कोई गारंटी नहीं है कि इसमें जो वैल्यूज़ आपने डाली थी वही देगा, क्योंकि ये अब फ्री हो चुका है, ठीक है। तो आपने जो ब्लॉक ऑफ एलोकेटेड मेमोरी था उसको फ्री कर दिया है, यानी कि फ्री हो चुका है वो दूसरी वैल्यूज़ को स्टोर करने के लिए। तो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ जो है बिल्कुल क्लियर हो गई होगी किस तरह से आप लोग डिलीट कर सकते हैं एक डायनामिकली एलोकेटेड इंट को या फ्लोट को, और उसी के साथ साथ dynamically allocated block of memory को, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में जो है आ गई होगी। और ये जो new और डिलीट है इसको हम आगे यूज़ करेंगे, लेकिन अभी हमारा फोकस क्या होने वाला है आने वाले वीडियोस में, हमारा फोकस होने वाला है कि किस तरह से हम लोग क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स के साथ इस्तेमाल करें ये जो हमारा पॉइंटर्स हैं वो, और डायनामिकली मेमोरी एलोकेट हम कर पाएँ, वो सारी काम हमको जो है वो करने हैं आने वाले वीडियोस में। तो इसलिए हमने यहाँ पर भी रिविजिट किया पॉइंटर्स को। अब यहाँ पर जिस तरह से मैंने यहाँ पर लिखा कि A R R one is equal to twenty, उसी तरह मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ डिलीट को। मैं A R R one is equal to twenty ना लिख कर मैं ये भी कह सकता था कि जो ए आर आर है, ठीक है, तो A R R plus one की वैल्यू मैं इस तरह से भी कह सकता था इसको, मुझे यहाँ पर लिखना है और इसको मैं यहाँ पर सेव कर देता हूँ। अब यहाँ पर मैं इसको सेव करके जब रन करूँगा तो आप लोग देखो यहाँ पर ये भी जो है वो काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने कहा, मैंने कहा वैल्यू ऑफ, फिर मैंने कह दिया एड्रेस, जो कि ये एड्रेस एलोकेट कर रहा है प्लस वन, यानी कि जो दूसरा वाला ब्लॉक है उसकी, उसके अंदर वैल्यू डाल दो ट्वेंटी, ठीक है। तो मैंने स्टार करके ये करके इस तरह से इसको कर दिया। सिमिलरली मैंने यहाँ पर जो a is equal to four किया था, मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं star a is equal to अगर नाइन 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 कर दूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर इसको मैं अगर sorry star P T R लिखना पड़ेगा, not not star A, क्योंकि ए जो है वो एड्रेस नहीं है। तो यहाँ पर देखो the value of A is nine nine nine, और ये ब्रैकेट की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि यहाँ पर मैं सिर्फ पी टी आर लिख रहा हूँ और कुछ और नहीं लिख रहा हूँ। अगर मैं कुछ और लिख रहा होता तो ब्रैकेट की ज़रूरत होती। सो आई होप कि ये जो बेसिक पॉइंटर के थे वो आपको समझ में आ गए होंगे। इस तरह के काम जो है आप लोग C प्लस प्लस के अंदर कर सकते हैं। अब इस पॉइंट पर अगर आप लोगों ने अभी तक ये C प्लस प्लस की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो आप, आप लोग काइंडली इसको ज़रूर एक्सेस करना, क्योंकि इसमें मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बता रहा हूँ स्टार्टिंग से लेके एंड तक। और अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो काइंडली यार इस वीडियो को भी लाइक करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.